Hello everyone, myself Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम एल्केन्स के अंतर्गत रिएक्टिविटी एंड सेलेक्टिविटी अर्थात अभिक्रियाशीलता एवं वर्णात्मकता के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि कोई अभिक्रिया तीव्रता से संपन्न होती है, कोई धीमी गति से संपन्न होती है और उसमें कौन सा उत्पाद बने, तो किसी अभिक्रिया के तीव्रता से संपन्न होना अर्थात ये क्या कहलाती है, रिएक्टिविटी या अभिक्रियाशीलता, और उसके अंदर कौन सा उत्पाद ज़्यादा बनेगा यह इसकी कहलाती है वर्णात्मकता या सेलेक्टिविटी। किसी अभिक्रिया में क्रियाकारक एवं उत्पाद की ऊर्जा, विभिन्न पदों के संक्रमण अवस्था की ऊर्जा एवं उत्पादों के स्थायित्व से उसकी अभिक्रियाशीलता एवं वर्णात्मकता का निर्धारण होता है। अब किसी अभिक्रिया में दो अथवा अधिक उत्पाद बनने की संभावना हो तो मुख्य रूप से कौन सा उत्पाद बनेगा, यह उस अभिक्रिया की क्या कहलाती है, सेलेक्टिविटी या वर्णात्मकता। एल्केन के हैलोजनीकरण की क्रियाशीलता की विवेचना करने से पूर्व हम सबसे पहले देखेंगे कि मुक्त मूलकों के स्थायित्व किस प्रकार से होते हैं, क्योंकि इन अभिक्रियाओं में मध्यवर्ती एल्किल मुक्त मूलक बनते हैं। एल्किल मूलक तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट होता है प्राथमिक या वन डिग्री, जिसमें कि वन डिग्री के कार्बन से जुड़ा हुआ हो। द्वितीयक या टू डिग्री, जिनमें कार्बन परमाणु दो कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ हो। और टर्सरी अर्थात जिसमें कार्बन तीन कार्बन परमाणुओं से जुड़ा हुआ हो। सरलतम एल्केनों के लिए इसका बनना हम निम्न प्रकार से दर्शा सकते हैं। जैसे हम देखें जो मैथेन है उसमें से एक हाइड्रोजन निकल जाए फ्री रेडिकल के रूप में तो क्या प्राप्त होता है हमें, मैथिल मूलक। तो इसके लिए डेल्टा एच का मान आता है 104 किलो कैलोरी। एथेन में से यदि एक हाइड्रोजन निकल जाए फ्री रेडिकल तो फिर क्या प्राप्त होता है हमें, एथिल मूलक। इसके लिए डेल्टा एच का मान होता है 98 किलो कैलोरी। इसी प्रकार से आइसोप्रोपेन से निकले तो कौन सा प्राप्त होता है, ये वाला निकले हाइड्रोजन तो 2 डिग्री, और इसके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है 95 किलो कैलोरी। और यहाँ से यदि नियो से यदि एक हाइड्रोजन निकल जाए तो क्या होगा, यहाँ 3 डिग्री मूलक हमें प्राप्त होता है। इन सब अभिक्रियाओं में आर एच बंध टूटकर एल्किल मुक्त मूलक और हाइड्रोजन मूलक बनाते हैं। अतः डेल्टा एच उस ऊर्जा का मान है जो कि आर एच बंध तोड़ने के लिए आवश्यक है।
हम देखते हैं कि मैथिल मूलक से टर्सरी फ्री रेडिकल की तरफ डेल्टा एच के मान क्या हो रहे हैं, घटते जा रहे हैं, अर्थात वो आसानी से अभिक्रिया में बनते हैं। किसी मूलक के बनने में यदि कम ऊर्जा की आवश्यकता है तो हम उससे ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि एक मूल एल्केन व उस मुक्त मूलक की ऊर्जा में कम अंतर है, अर्थात वह फ्री रेडिकल कम एनर्जी लेवल पर है। कोई स्पीसीज कितनी कम ऊर्जा की होती है, अर्थात वह उतनी ही आसानी से वह बनती है, उतनी ही उसके निर्माण की सेलेक्टिविटी बढ़ती जाती है और उतना ही अधिक उसका क्या होता है, स्थायित्व। अतः फ्री रेडिकल के बनने की सरलता व स्थायित्व का बढ़ता हुआ क्रम निम्न प्रकार से होता है। मैथिल मुक्त मूलक, फिर वन डिग्री, टू डिग्री और फिर टर्सरी कार्बन का स्थायित्व निम्न प्रकार से है। इसे हम निम्न प्रकार के ऊर्जा अवस्था चित्र के द्वारा भी दर्शा सकते हैं, जिसमें डेल्टा एच का मान ऊपर की तरफ बढ़ रहा है और इधर है एल्केन व मुक्त मूलक। यहाँ हम देखें सी एच फोर से मैथिल मुक्त मूलक में 104 किलो कैलोरी की, एथिल मूलक में 98 किलो कैलोरी की किलो कैलोरी की आवश्यकता है, सेकेंडरी मुक्त मूलक के लिए 95 और टर्सरी फ्री रेडिकल के लिए 92 किलो कैलोरी एनर्जी की आवश्यकता होती है। अतः इनका स्थायित्व टर्सरी की तरफ बढ़ता जा रहा है, क्योंकि इसके लिए ऊर्जा कितनी चाहिए, 92 चाहिए। हाइड्रोजन परमाणुओं का नामकरण उन कार्बन परमाणुओं पर आधारित होता है जिन पर वे जुड़े हुए हैं। अतः जो वन डिग्री के कार्बन से जुड़े होंगे उन्हें प्राइमरी हाइड्रोजन कहेंगे, जो टू डिग्री के हाइड्रोजन से जुड़े हों उसे सेकेंडरी हाइड्रोजन परमाणु, और जो थ्री डिग्री कार्बन परमाणु से जुड़े हों उसे हम कहते हैं टर्सरी हाइड्रोजन परमाणु। अब हम एल्केनों के हैलोजनीकरण की अध्ययन करेंगे। माना हैलोजनीकरण की क्रिया मैथेन के साथ करवाई जाती है तो उत्पाद मैथिल क्लोराइड ही बनेगा, क्योंकि मैथेन के चारों हाइड्रोजन परमाणु एकदम समान हैं। अतः सक्रिय अणु चार स्थितियों में से किसी भी प्रकार से अभिविन्यासित हो तो मैथिल मुक्त मूलक की ही बनेगा। किंतु यदि प्रोपेन अथवा आइसोब्यूटेन का हैलोजनीकरण करवाया जाए तो पहले हम प्रोपेन का देखेंगे। प्रोपेन के एक अणु में छह प्राथमिक कार्बन, छह प्राथमिक हाइड्रोजन परमाणु है और दो सेकेंडरी। अतः क्लोरीन की प्रोपेन से क्रिया कराने पर निम्न उत्पाद प्राप्त होता है। इसमें वन क्लोरोप्रोपेन तो 44 परसेंट प्राप्त होता है, जबकि टू क्लोरोप्रोपेन 56 परसेंट प्राप्त होता है। तो इसकी क्रियाविधि किस प्रकार से होगी? जो प्रोपेन है, सी एल है, से फ्री रेडिकल से क्रिया करेगा तो वन डिग्री मुक्त मूलक बनेगा और फिर वापस से इससे क्रिया करेगा तो वन क्लोरोप्रोपेन प्राप्त होता है। यदि यहाँ से एक हाइड्रोजन परमाणु निकले तो यहाँ कौन सा बनेगा? टू डिग्री मुक्त मूलक। और फिर यह सी एल टू से क्रिया करके क्या बना लेता है? टू क्लोरोप्रोपेन बना लेता है। तो यहाँ पर प्राथमिक व द्वितीयक हाइड्रोजन परमाणु का अनुपात क्या है? सिक्स रेस टू टू अर्थात थ्री रेस टू वन। अतः यही अनुपात उत्पाद वन क्लोरोप्रोपेन व टू क्लोरोप्रोपेन का होना चाहिए, जबकि वास्तव में दोनों उत्पाद लगभग बराबर बराबर भागों में प्राप्त होते हैं। अर्थात वन रेस टू वन या थ्री रेस टू थ्री में इसका मतलब यह है कि सेकेंडरी फ्री रेडिकल अपनी निर्धारित संख्या से तीन गुने से भी अधिक बनते हैं। इसका कारण क्या है कि जो सेकेंडरी मुक्त मूलक है वो क्या होते हैं? स्थायी होते हैं, जिसकी इस सक्रिय ऊर्जा का मान भी कम होता है। फलस्वरूप वो क्या होता है? आसानी से बन जाता है। इसी प्रकार से आइसोब्यूटीन के क्लोरीकरण की भी निम्न दो संभावनाएं हैं, या तो प्राइमरी से निकले या सेकेंडरी टर्सरी से निकले। जब प्राइमरी से निकलेगा तो यहाँ वन डिग्री फ्री रेडिकल बनेगा और वह सी एल टू से क्रिया करके आइसोब्यूटिल क्लोराइड में कन्वर्ट हो जाता है। जब ये टर्सरी से निकलेगा तो यहाँ टर्सरी फ्री रेडिकल बनेगा और सी एल टू से क्रिया करके तृतीयक ब्यूटिल क्लोराइड बना लेगा, जो कि थर्टी सिक्स परसेंट बनता है। अब आइसोब्यूटेन में हम देखें कि यहाँ प्राइमरी कितने हाइड्रोजन हैं? तीन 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 अर्थात नौ है, और जो टर्सरी हाइड्रोजन है वह केवल एक है। अतः प्राथमिक मुक्त मूलक बनने व तृतीय मुक्त मूलक बनने की संभावना कितनी होनी चाहिए? नाइन रेस टू वन, और इसी के अनुपात में आइसोब्यूटिल क्लोराइड व टर्सरी ब्यूटिल क्लोराइड बनने चाहिए। किंतु लगभग ये टू रेस टू वन के अनुपात में अर्थात nine raise to four point five के अनुपात में बनते हैं। अर्थात टर्सरी हाइड्रोजन परमाणु के निकलने अर्थात टर्सरी मुक्त मूलक बनने की संभावना निर्धारित संख्या से 4.5 गुना अधिक है। यहाँ भी यह कारण है कि जो टर्सरी मुक्त मूलक होते हैं वो बहुत अधिक स्थायी होते हैं और उनकी सक्रियण ऊर्जा जो प्राइमरी मुक्त मूलक बनने की तुलना में काफ़ी कम होती है, अतः ये आसानी से बन जा सकते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि एल्केन के हाइड्रोजन परमाणु की अभिक्रियाशीलता क्रम क्या होता है? टर्सरी हाइड्रोजन सबसे अधिक क्रियाशील, उससे कम सेकेंडरी और सबसे कम प्राइमरी। कमरे के ताप पर विभिन्न हाइड्रोजन परमाणुओं की सापेक्ष अभिक्रियाशीलता का क्रम सारणी में निम्न प्रकार से हम दर्शा सकते हैं। यहाँ हम देखें जो हाइड्रोजन परमाणु है वन डिग्री, उसकी अभिक्रियाशीलता क्लोरीन के प्रति वन है और ब्रोमीन के प्रति भी वन है, लेकिन सेकेंडरी हाइड्रोजन परमाणु के साथ इसकी अभिक्रिया थ्री पॉइंट एट है और यहाँ एट्टी टू है और थ्री डिग्री में फाइव पॉइंट जीरो है क्लोरीन की और ब्रोमीन की सोलह सौ गुना है। तो उपयुक्त सारणी की सहायता से हम किसी भी हैलोजनीकरण अभिक्रिया में बनने वाले उत्पादों की प्रतिशत मात्रा की गणना कर सकते हैं। उदाहरण के लिए प्रोपेन व आइसोब्यूटेन के क्लोरीनीकरण तथा ब्रोमीनीकरण के द्वारा हैलोजीकरण अभिक्रियाओं की अभिक्रियाशीलता एवं सिलेक्टिविटी का हम अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे क्लोरिनेशन ऑफ प्रोपेन। प्रोपेन के अणु में दो हाइड्रोजन परमाणु टू डिग्री है, वह छह हाइड्रोजन परमाणु कैसे हैं? वन डिग्री। अतः वन डिग्री परमाणु के प्रतिस्थापन से वन क्लो वन क्लोरोप्रोपेन बनेगा, जबकि टू डिग्री हाइड्रोजन परमाणु के प्रतिस्थापन से टू क्लोरोप्रोपेन बनता है, जिसमें कि वन क्लोरोप्रोपेन फोर्टी फोर परसेंट बनता है, जबकि टू क्लोरोप्रोपेन फिफ्टी सिक्स परसेंट बनता है। तो हम अब देखें कि जो वन क्लोरोप्रोपेन की बनने की संभावना है उसको निकालेंगे। वन डिग्री हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी है? टू, थ्री प्लस थ्री बराबर सिक्स इंटू उनकी अभिक्रियाशीलता जो कि सारणी में कितनी दे रखी है क्लोरीन की वन, तो सिक्स। टू क्लोरोप्रोपेन बनने की संख्या यहाँ दो है तो टू, और जो सारणी है उसमें इसका मान कितना है थ्री पॉइंट एट, तो कितना आएगा सेवन पॉइंट सिक्स। अब हम वन क्लोरोप्रोपेन बनने की प्रतिशत मात्रा निकालें, six upon six plus seven point six into hundred, तो फोर्टी फोर परसेंट। इसी प्रकार से टू क्लोरोप्रोपेन की प्रतिशत मात्रा निकालें, seven point six upon six point zero plus seven point six into hundred बराबर फिफ्टी सिक्स परसेंट। तो इस प्रकार से इस फार्मूले के द्वारा भी इनकी वही संभावना आती है जो कि प्रायोगिक रूप से आती है। अब हम देखेंगे आइसोब्यूटेन का क्लोरीनीकरण। आइसोब्यूटेन में दो प्रकार के हाइड्रोजन परमाणु हैं। यहाँ पर ये थ्री थ्री और ये बाहर वाले जो ये तीन हैं ये नौ हैं, थ्री प्लस थ्री ये प्राइमरी और ये वाला जो है वो टर्सरी है। तो तीन मैथिल समूह के रूप में सिरों वाले जो टर्मिनल कार्बन परमाणु के साथ जुड़े हैं हाइड्रोजन परमाणु वो है ए, और केंद्रीय सेंट्रल कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन परमाणु बी है। अतः हैलोजनीकरण करवाने पर आइसोब्यूटेन दो प्रकार के मोनोहेलो उत्पाद बनाएगा। फर्स्ट क्या बनाएगा? ए के प्रतिस्थापन से, और ये बी हाइड्रोजन के विस्थापन से बनेगा।
तो आइसोब्यूटेन के अणु में नौ ए प्रकार के प्राइमरी हाइड्रोजन परमाणु हैं, जिनमें से किसी हाइड्रोजन परमाणु के विस्थापन से फर्स्ट आइसोब्यूटिल क्लोराइड बनेगा। उपयुक्त के विपरीत आइसोब्यूटेन के अणु में बी प्रकार के टर्सरी हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी है? केवल एक, जिसके विस्थापन से उत्पाद सेकंड टर्सरी ब्यूटिल क्लोराइड बनेगा। अपेक्षा यह की जाती है कि फर्स्ट की मात्रा सेकंड उत्पाद की तुलना में नौ गुना अधिक होनी चाहिए, लेकिन वास्तव में इसकी मात्रा दुगुने से भी कम आता है, जैसा कि निम्न समीकरण से स्पष्ट है कि यहाँ पर ये 64 परसेंट बन रहा है आइसोब्यूटिल क्लोराइड और जबकि टर्सरी ब्यूटिल क्लोराइड 36 परसेंट बनता है। इसका कारण यह है कि क्लोरीनीकरण के लिए तृतीयक हाइड्रोजन परमाणुओं की अभिक्रियाशीलता का मान प्राथमिक की तुलना में पाँच गुना अधिक होता है, जो कि हमने प्रीवियस स्लाइड में टेबल में देखा था। अतः यदि इसी हिसाब से हम उत्पाद की मात्रा का परिकलन करें तो परिणाम प्रेक्षित परिणाम परिणामों से एकदम मेल खाते हैं। अतः आइसोब्यूटिल क्लोराइड बनने की संभावना वन डिग्री हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी है? नौ, और उनकी अभिक्रियाशीलता कितनी है? वन, तो आंसर क्या आएगा? नाइन। तृतीयक ब्यूटिल क्लोराइड बनने की संभावना पर हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी है टर्सरी की? वन, और इसकी अभिक्रियाशीलता कितनी है टर्सरी वाले की? फाइव, तो फाइव। तो percentage of isobutyl chloride nine upon nine plus five into hundred बराबर सिक्सटी फोर परसेंट, और tertiary butyl chloride five upon nine plus five into hundred बराबर थर्टी फाइव पॉइंट सेवन टू अर्थात थर्टी सिक्स परसेंट, जो कि प्रायोगिक मानों से मेल खाते हैं। तृतीयक हाइड्रोजन परमाणु की क्रियाशीलता प्राथमिक हाइड्रोजन परमाणु से अधिक होने का कारण यह है कि जो टर्सरी हाइड्रोजन परमाणु के हटने से बने हुए मुक्त मूलक की ऊर्जा कम होती है, जिससे उसका स्थायित्व क्या हो जाता है, बढ़ जाता है और उसके बनने की संभावना भी अधिक हो जाती है, जैसा कि इस ऊर्जा अवस्था चित्र के द्वारा हम स्पष्ट कर रहे हैं। ये है आइसोब्यूटेन, इसकी क्लोरीन फ्री रेडिकल से क्रिया करवाते हैं तो ये दो ट्रांजिशन स्टेट प्राप्त होती है, जिसमें कि टी एस वन, जिसमें कि प्राइमरी हाइड्रोजन परमाणु आंशिक रूप से बन टूट रहा है और आंशिक रूप से बन रहा है, और ये यहाँ पर टर्सरी से बंध बना रहा है क्लोरीन फ्री रेडिकल। उत्पाद में जब बनता है तो ये वाला बन जाता है टर्सरी और ये वाला प्राइमरी वाला। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो एक्टिवेशन एनर्जी का मान है प्राइमरी का ज़्यादा है जबकि टर्सरी का उससे काफ़ी कम है। इस कारण से इसका स्थायित्व भी ज़्यादा है और ये अभिक्रिया में जल्दी बनता है। अब हम देखेंगे प्रोपेन का ब्रोमीनीकरण, ब्रोमिनेशन ऑफ प्रोपेन।
प्रोपेन की जब बी are to से अल्ट्रावायलेट किरणों की प्रेजेंस में 127 डिग्री सेंटीग्रेड पे अभिक्रिया करवाई जाती है तो वन ब्रोमोप्रोपेन व टू ब्रोमोप्रोपेन प्राप्त होता है, जिसका रेशो वन ब्रोमोप्रोपेन बनता है थ्री परसेंट, जबकि टू ब्रोमोप्रोपेन बनता है ninety seven percent. One bromopropane बनने की जो संभावना है उसको हम निकालें, वन है छः, अभिक्रियाशीलता कितनी है ब्रोमीन के प्रति वन, तो सिक्स। टू ब्रोमोप्रोपेन बनने की संभावना है टू है और उनकी कितनी थी अभिक्रियाशीलता टू सेकेंडरी की एट्टी टू, तो कितना आंसर आएगा एक सौ चौंसठ। इसलिए वन ब्रोमोप्रोपेन की प्रतिशत मात्रा आएगी six upon six plus one hundred sixty four into hundred, तो आंसर क्या आएगा लगभग थ्री परसेंट। और टू ब्रोमोप्रोपेन की प्रतिशत मात्रा निकालेंगे तो हम एक सौ चौंसठ अपॉन सिक्स प्लस एक सौ चौंसठ इंटू हंड्रेड बराबर नाइन्टी सेवन परसेंट। तो इस प्रकार से प्रायोगिक व सैद्धांतिक मान इसके मेल खाते हैं। अब हम देखेंगे आइसोब्यूटेन का ब्रोमीनीकरण। ब्रोमीन की बंध ऊर्जा का मान एक सौ तिरानवे किलो जूल प्रति मोल, क्लोरीन की बंध ऊर्जा का मान दो सौ बयालीस किलो जूल प्रति मोल से कम होता है। इसके उपरांत भी ब्रोमीनीकरण की अभिक्रिया उच्च ताप 127 डिग्री पर होती है, जबकि क्लोरीनीकरण की कम ताप 25 डिग्री पर ही संपन्न होती है। इसका कारण क्या है कि आसानी से जो बने हुए ब्रोमीन मुक्त मूलक हैं वह एल्केन अणुओं के साथ जो अभिक्रिया होती है वो कौन सी होती है, एंडोथर्मिक या ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होती है। यहाँ हम देखें कितनी ऊर्जा चाहिए, 412 kilo joule bromine free radical से, और यहाँ पर एच बी आर बनेगा, और यहाँ कितनी ऊर्जा निकलेगी तीन सौ छियासठ किलो जूल। तो डेल्टा एच का मान कितना आ रहा है फोर्टी सिक्स किलो जूल प्रति मोल। जबकि क्लोरीन मुक्त मूलकों की एल्केन अणु के साथ अभिक्रिया कैसी है, एंड जो थर्मिक या ऊष्माक्षेपी। यहाँ कितनी एनर्जी चाहिए बॉन्ड ब्रेकिंग के लिए 412 किलो जूल, और यहाँ एच सी एल बनने के लिए 431 किलो जूल मुक्त होती है। तो यहाँ क्या इतना मान आता है माइनस नाइनटीन किलो जूल प्रति मोल। तो ऊष्मा शोषी प्रक्रम होने के कारण आइसोब्यूटेन का ब्रोमीनीकरण दो प्रकार से संभव होता है। फर्स्ट है अभिक्रिया उच्च ताप पर और मंद गति से संपन्न होती है। दूसरा है मंद गति होने के कारण ब्रोमीनीकरण की प्रक्रिया में जो बनी हुई ट्रांजिशन स्टेट है उसमें कौन से गुण आ जाते हैं, फ्री रेडिकल के गुणों की मात्रा बढ़ जाती है। जबकि प्राइमरी मुक्त मूलक की तुलना में टर्सरी मूलक का स्थायित्व काफ़ी अधिक होता है। अतः ब्रोमीनीकरण के लिए थ्री डिग्री हाइड्रोजन की क्रियाशीलता वन डिग्री हाइड्रोजन की तुलना में सोलह सौ गुना अधिक है। और यही कारण है कि आइसोब्यूटेन के ब्रोमीनीकरण में मुख्य रूप से क्या बनता है, टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड ही बनता है। यहाँ देखें हम आइसोब्यूटेन की ब्रोमीन से अल्ट्रावायलेट की प्रेजेंस में 127 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्रिया कराने पर आइसोब्यूटिल ब्रोमाइड बनता है जो कि बहुत कम मात्रा में बनता है, जबकि टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड 99% से भी अधिक बनता है। इनके बनने की प्रतिशत मात्राओं को हम निम्न प्रकार से परिकलित कर सकते हैं। आइसोब्यूटिल ब्रोमाइड के बनने की संभावना वन डिग्री हाइड्रोजन परमाणु की संख्या है यहाँ पर नाइन और इनकी क्रियाशीलता कितनी होती है वन, तो नाइन इंटू वन बराबर नाइन। टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड बनने की संभावना है थ्री डिग्री हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी है वन और इसकी अभिक्रियाशीलता कितनी होती है सोलह सौ, तो क्या आ जाएगा वन इंटू सोलह सौ बराबर सोलह सौ। तो आइसोब्यूटिल ब्रोमाइड की प्रतिशत मात्रा कितनी हो जाएगी नाइन अपॉन नाइन प्लस सोलह सौ इंटू हंड्रेड बराबर पॉइंट सिक्स परसेंट। और टर्सरी ब्यूटिल ब्रोमाइड की प्रतिशत मात्रा निकालें तो सोलह सौ बटे नाइन प्लस सोलह सौ इंटू हंड्रेड बराबर नाइन्टी नाइन पॉइंट फोर परसेंट। तो इस प्रकार से हम इसके जो परिकलित मान है वो प्रायोगिक मान मेल खाते हैं। आइसोब्यूटेन की ब्रोमीनीकरण को हम निम्न ऊर्जा अवस्था चित्र द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। तो यहाँ देखें कि एल्केन है, आक्रमण करने से ब्रोमीन परमाणु क्लोरीन परमाणु की तुलना में कम क्रियाशील होता है, क्योंकि क्लोरीनीकरण की क्रिया 25 डिग्री पर संपन्न होती है, जबकि ब्रोमीनीकरण की अभिक्रिया 127 डिग्री सेंटीग्रेड पर संपन्न होती है। सेकंड है कि यह अधिक सिलेक्टिव होता है। क्यों? क्योंकि जो टर्सरी हाइड्रोजन परमाणु का जो क्लोरीनीकरण करवाते हैं वो प्राइमरी की तुलना में पाँच गुना, जबकि ब्रोमीनीकरण कितना होता है सोलह सौ गुना अधिक होता है। क्योंकि ब्रोमीन कम क्रियाशील है इसलिए अधिक वर्णशील या सिलेक्टिव भी होता है। क्यों? क्योंकि ब्रोमीन की कम क्रियाशीलता के कारण जो संक्रमण अवस्था है वो काफ़ी देरी से आती है और तब तक एल्किल समूह में पर्याप्त फ्री रेडिकल के गुण उसमें आ जाते हैं। अतः उसी प्रकार की संक्रमण अवस्था बनेगी जिसमें स्थायी मूलक बनने की संभावना हो। इसके विपरीत जो क्लोरीन परमाणु है उसकी क्रियाशीलता के कारण संक्रमण अवस्था बड़ी जल्दी आ जाती है, इसलिए एल्किल समूह में पर्याप्त फ्री रेडिकल के गुण नहीं आ पाते और उपयुक्त दिशा में अभिविन्यास होकर स्थायी मूलक बनने वाली संक्रमण अवस्था में परिवर्तित होने का समय भी नहीं मिलता है। अतः ब्रोमीन की तुलना में क्लोरीन कम सिलेक्टिव होता है। तो यहाँ पर क्या है, ये बनेगा टर्सरी वाला और ये वाला प्राइमरी से क्रिया करके, और इस प्रकार से ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। अब हम देखें जो आर कम क्रियाशील है और अधिक क्या है, सिलेक्टिव ब्रोमीनीकरण अभिक्रिया। तो संक्रमण अवस्था क्या आती है, धीरे धीरे आती है, इस कारण से इसमें क्या बढ़ रहा है, एल्किल समूह में अधिक फ्री रेडिकल गुण बन जाते हैं और फिर ये एल्किल फ्री रेडिकल और एच बी आर में कन्वर्ट होता है। जबकि क्लोरीनीकरण करें तो ये अधिक क्रियाशील होता है और कम सिलेक्टिव होता है, इसलिए संक्रमण अवस्था शीघ्रता से आ जाती है और एल्किल समूह में फ्री रेडिकल के गुण कम होते हैं और लास्ट में ये एल्किल मूलक और एच में कन्वर्ट हो जाती है। तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि जो हैलोजनीकरण अभिक्रिया है उसमें ब्रोमीनीकरण अभिक्रिया अधिक सिलेक्टिव होती है, क्लोरीनीकरण अभिक्रिया कम सिलेक्टिव होती है। Thank you.